What's up guys, this is Deepak, welcome to the lesson number three. और आज हम बात करेंगे Facebook ad की जो टेक्स्ट होती है, जो हेडलाइन होती है और डिस्क्रिप्शन होती है, उन सारी चीज़ों के बारे में, राइट। बहुत सारे लोगों को ये लिखना नहीं आता है, टेक्स्ट लिखना नहीं आता, ऐड लिखना नहीं आता है, राइट। तो आपको एक काम करना है, फ्रॉम टुडे आपको Facebook पर जाना है और Facebook पर जितनी सारी ऐड होती है उन सारे ऐड को देखना है। देखने के बाद उनमें क्या टेक्स्ट लिखा होता है, क्या हेडलाइन लिखी होती है, क्या डिस्क्रिप्शन लिखी होती है, उन सारी चीज़ों को देखना है और फिर दूसरे ऐड पर क्लिक करना है, उसे भी देखना है। ऐड पर क्लिक करके आपको Landing page पे जाना है, फिर Landing page पर क्या लिखा हुआ है, क्या Copywriting की हुई है, वो सारी चीज़ें आपको देखनी है और आपको नोटबुक पे लिखना है, राइट। आपको मल्टीपल Ads के बीच में कंपेयर करना है, राइट। सी, आपको लोगों के अटेंशन चाहिए, आपको अटेंशन चाहिए, आपके ऐड को लोगों, आपके ऐड को लोगों के अटेंशन चाहिए, राइट, ताकि आपका ऐड सक्सेसफुल हो। तो लोगों के अटेंशन के लिए आपको क्या करना होगा, मैजिकल वर्ड्स ढूंढनी होगी जिससे लोग अट्रैक्ट होते हैं, राइट। तो जितनी सारी ऐड आपको दिखेगी, आपको उनमें मैजिकल वर्ड्स फाइंड करना है कि क्या वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, क्या सेंटेंस यूज़ कर रहे हैं, और उन सारी चीज़ों को, उन सारे वर्ड सेंटेंसेस को आपको खुद से नोटबुक पर लिखना है। सी, आप कुछ भी शुरुआत करते हो, किसी भी स्किल को सीखते हो, तो आपका Mental पैटर्न बना नहीं होता है, राइट। तो बहुत सारे लोग शुरुआत में हार मान जाते हैं जब थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करने लगते हैं। See, you are gonna transform, right, आप ट्रांसफॉर्म हो रहे हो तो थोड़ी सी अनकंफर्टेबिलिटी तो आनी है, राइट। बट ये जो अनकंफर्टेबिलिटी है ये टेम्प्रोरी रहती है। आपका जैसे Mental पैटर्न बन जाएगा, एक जैसे Mental पैटर्न बनेगा, सारी चीज़ें आपको एकदम आसान लगने लगेगा और खुद ही से सब कुछ कर लोगे आप। सो आपको फर्स्ट ऐड पे क्लिक करना है, Facebook पे जाना है, ऐड देखनी है, ऐड पे क्लिक करना है, Landing page पे जाना है, Landing page पे क्या Copywriting की हुई है सारी चीज़ें देखनी है। फिर ऐड जो आप देखोगे वहाँ क्या बटन यूज़ किया हुआ है, उन सारी चीज़ों को देखना है, राइट। ये आपके ऐड का जो सक्सेस रेट है वो बढ़ा देगा। तो आपको ये इस पर टाइम वे, टाइम देना है इस पर।
ओके, क्या इमेज यूज़ कर रहे हैं दूसरे एडवर्टाइज़र, और जो भी लिखा होता है, राइट, जो कुछ भी लिखा होता है उसके पीछे क्या साइकोलॉजी है, आपको ये सोचनी है। और फिर आप क्या वर्ड यूज़ कर सकते हो, आपको ये सोचना है। Thank you so much watching this video.